पिछले दो दिनों में गोदी मीडिया ने भारी कोशिश की है कि Lakhimpur Kheri का नैरेटिव ही बदल दें, जैसा कि वो अक्सर करते रहते हैं कि Lakhimpur Kheri में गलती मंत्री जी और उनके सुपुत्र की थी ही नहीं। अरे वो तो स्टोन पेल्टिंग के चलते चलते उनकी गाड़ी थोड़ी इधर उधर हो गई और किसान एक्सीडेंटली मर गए और फिर किसानों ने असली धावा बोला। किंतु परंतु अब नए वीडियो से साफ हो जाता है कि किसानों को पीछे से हाई स्पीड पे जानबूझ के रौंदा गया था और फिर कई आरोपी वहां से भाग लिए। social media पर काफी गुस्सा है इस वीडियो को देखने के बाद। उधर गोदी जीवीस की सारी किया किराए पर, सारी मेहनत पर पानी फिर गया।
मुझे गुस्सा आता है।
रौंदने वाला वीडियो मैं आज यहां नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि फिर इस एपिसोड को डिलीट कर दिया जाएगा या रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा यूट्यूब द्वारा। लेकिन इस वीडियो के social media पर मेगा वायरल होने के बाद बहुत सारे लोगों को अब लग रहा है कि Lakhimpur हादसे के बाद शायद अंधभक्त अब अपनी आंखें खोलेंगे और सरकार से दो चार सवाल पूछ ही लेंगे। शायद इस बार वो व्हाट अबाउटरी की जगह पूछेंगे व्हाट हैव यू डन. अरे आएगा जो भी, लेकिन जो गया है उसके बारे में भी तो दो बातें हो जाएं। आशा तो यही है कि इंसाफ अब तो मिलेगा, गुनेगारों को सजा अब तो मिलेगी, क्योंकि सच तो सामने आ चुका है। लेकिन Deshbhakt पर एक सिंपल सवाल आज, क्या कोरा नंगा सच देश को फकीरी प्रो मैक्स मोड से बाहर निकाल सकता है या नहीं? या हम सच्चाई, वास्तविकता, इंसानियत और आर्थिक तंगी से इतनी दूर चले गए हैं कि हमें कुछ भी
कुछ भी
कुछ भी नहीं हिला सकता है। जो सबूत हैं वो इसी ओर इशारा करते हैं कि Lakhimpur Kheri से भी जनता की सोई हुई आत्मा नहीं जगेगी। समझाता हूं क्यों, समझाता हूं क्यों कि India को जगाना इतना आसान नहीं है। वैसे यह भी सच है कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
फारूक अहमद दार याद है? अरे एडिटर, ये, ये वाला नहीं, फेमस वाला फोटो लगाओ। हाँ, हाँ, अब, अब याद आया ना? हाँ, मेजर गोगोई ने एक स्टोन पेल्टर दार को अपनी जीप से बांध दिया, उसे ह्यूमन शील्ड बना दिया, माने मास्टर स्ट्रोक।
वाह क्या सीन है।
पाकिस्तान को हमने सबक सिखा दिया, स्टोन पेल्टर्स को हमने उनकी नानी याद दिला दी। सत्तर सालों में ऐसा नहीं हुआ था कि हमारी डिसिप्लिन्ड इंडियन आर्मी ने एक देश के नागरिक को ह्यूमन शील्ड बना के जीप के सामने चिपका दिया हो। मेजर गोगोई तो हीरो बन गए कुछ दिनों के लिए। सच तो दो दिन में सामने आ गया था वैसे, लेकिन राष्ट्रवादी नारे के सामने सच की क्या औकात। सच यह था कि दार कोई स्टोन पेल्टर नहीं था, वो तो उन कम लोगों में से था जो एक्चुअली इलेक्शन में भाग ले रहा था, वोट देकर घर वापस आ रहा था, और ना वहाँ हजार बारह सौ स्टोन पेल्टर्स खतरनाक मौजूद थे। जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने बाद में यह माना भी कि दार की कोई गलती नहीं थी। एनएचआरसी ने दार को 10 लाख रुपए का कॉम्पनसेशन का ऑर्डर भी दिया। और मेजर गोगोई की हीरोपंती एक और केस में कुछ दिनों बाद कोर्ट मार्शल में तब्दील हो गई। फर्क बस इतना है कि तब जीप से ह्यूमन राइट्स और भारत की छवि को रौंदा जा रहा था और अब जीप से किसानों को रौंदा जा रहा है। सवाल यह है कि आउटरीच अब कितना दिन का करोगे? दो दिन, चार दिन? सरकार बोलती है छह दिन कर लो, उसके बाद तो थक ही जाओगे। देखो ना नोटबंदी, हाँ नोटबंदी का दर्द हम कितनी आसानी से भूल गए।
घर में शादी है, पैसे नहीं है।
लोग लाइन में लगे, कुछ ने कहा कि देश के लिए हम इतना भी नहीं कर सकते, कुछ और प्रैग्मेटिक टाइप लोगों ने कहा,
अरे माँ चुत बता रहे हो खड़े।
और कुछ हताश बेबस होकर बस नोट बदलने की कोशिश कर रहे थे। उनके आँसू शब्दों से ज्यादा बयां कर रहे थे। लेकिन नोटबंदी के पांच साल बाद भी हमें यह नहीं मालूम है कि इस महाकांड का जिम्मेदार कौन है। अरे कोशिश तो किया बोलकर हम आगे बढ़ चुके हैं। वैसे ही जीएसटी लागू होने के इतने साल बाद भी आज हम इस बात पर तू तू मैं मैं कुत्ता बिल्ली कर रहे हैं कि पापड़ पर कितना जीएसटी लगेगा और लस्सी पर कितना लगेगा, लेकिन कोशिश तो किया ना। जेएनयू पर खुलेआम हमला होता है, फर्नीचर के साथ साथ सर पैर तोड़े जाते हैं। हमने एबीवीपी की कोमल शर्मा को इन एक्शन देखा, उसे पहचाना, बहुत आउटरेज हुआ, लेकिन आज तक कोमल को कोई छू नहीं पाया। हमारा आउटरेज खत्म, कोमल की पार्टी शुरू। जामिया में भी पुलिस ने लाइब्रेरी में घुस घुस कर बच्चों के साथ पढ़ाई नहीं की, उनको पीटा। हमारे देश के one of the best universities में यह सब होते देख लोगों को बहुत गुस्सा आया, बहुत आउटरेज हुआ, सवाल भी पूछे गए, लेकिन फिर बात गोलीबारी तक आ गई। अब राम भक्त गोडसे, आई मीन अब राम भक्त गोपाल के गोलियों के सामने सवालों की क्या औकात। आज तक जेएनयू और जामिया के छात्रों को इंसाफ नहीं मिला। फिर कोरोना की महामारी देख लीजिए। हां, दुनिया भर में निकम्मी सरकारों को बदल के रख दिया कोरोना ने, लेकिन ऐसे कुछ देश हैं जहां ऐसी सरकारों की पकड़ और मजबूत हो गई। कोरोना के पहले वेव में लॉकडाउन के चलते भारत ने एक ऐसा माइग्रेंट क्राइसिस देखा जो सत्तर सालों में नहीं देखा। लाखों माइग्रेंट्स रास्ते पर हजारों किलोमीटर अपने घरों की तरफ कूच करते हुए, कितनी दिक्कतें आई उनको, कितने जाने गई, हमें आज तक नहीं मालूम। देशवासियों को गुस्सा तो आया, लेकिन फिर उन्होंने कहा अब हम क्या कर सकते हैं, ये पहली बार ऐसी आपदा आई है, कोई तैयारी तो हो नहीं सकती थी। फिर कुछ महीने बाद कोरोना फिर से आई, तैयारी का टाइम था, दूसरी बार आई, वार्निंग के साथ आई, लेकिन सरकार ने तब भी ना सुनी।
इस बार माइग्रेंट क्राइसिस नहीं, सीधे गंगा मैया में बॉडीज मिलने लगी। गंगा के तट पर मास ग्रेव्स, गाँव के गाँव खत्म। अरे गाँव छोड़ो, <laughs> शहरों में लोग ऑक्सीजन और दवाई के लिए त्राही त्राही कर रहे थे, अच्छे अच्छे लोग, कॉन्टैक्ट वाले लोग भी कुछ ना कर पाए। क्रेमेटोरियम की मशीन्स पिघलने लगी और कोरोना से मरने वालों की संख्या को छुपाने लगा गया, सरकार उनको छुपाने लगी। इस बार लोगों ने कहा अब हम जवाब मांगेंगे। सरकार ने कहा बेटा ज्यादा सवाल जवाब मत करो, अंदर कर देंगे तुमको अभी हम। अब law and order के सामने सच क्या कर सकता है? ठीक एक साल पहले यूपी के हाथरस में एक गैंग रेप विक्टिम की मौत हो जाती है। उसके परिवार को घर में बंद कर दिया जाता है और रात के दो बजे पुलिस के निगरानी के नीचे कैमरा के चलते हुए उसकी चिता को आग लगा दी जाती है। तब भी हमने बहुत बहुत आउटरीच किया। हमने कहा बस अब और नहीं, ये बेटी बचाओ का नारा एक जुमला है, यहां तो बेटी जलाओ चल रहा है, अब तो हम जगेंगे, अंधभक्त भी जगेंगे, दिस इज टू मच। लेकिन आज भी हाथरस में सन्नाटा है और इंसाफ दूर दूर तक नहीं है। इसी साल हमने फादर स्टैन स्वामी को मरते देखा। उनके खिलाफ ठोस सबूत क्या है हम्म, पता नहीं, लेकिन केस चलता रहा, बेल नहीं मिली जब तक उन्होंने अपना दम ही नहीं तोड़ दिया। फिर से लोगों ने कहा यह तो बहुत बुरा हुआ, जस्टिस सिस्टम को बदलना होगा, बुजुर्ग लोग ऐसे जेल में नहीं मर सकते हैं, भीमा कोरेगांव के जो एलिजेड लोग हैं उन पर मुकदमा शुरू करो, तीन साल ऐसे ही वो जेल में पड़े हुए हैं। लेकिन आज भी बस जेल ही है, केस शुरू नहीं हुआ, मुकदमा शुरू नहीं हुआ, चार्जेस अभी तक फ्रेम्ड नहीं है, वो सड़ रहे हैं। अरे अर्बन नक्सल्स की बात छोड़ो, देश की आर्थिक हालत के बारे में बात कर लेते हैं। खस्ता है खस्ता, नौकरियाँ हैं नहीं, कारखाने लग नहीं रहे, जो कारखाने थे, कंपनीज थे, वो बाहर चले जा रही हैं। लेकिन फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी के सपने दिखाए जा रहे हैं, बोला जा रहा है कि फार्मर इनकम 2022 तक डबल हो जाएगा, एकदम अच्छे दिन आ ही गए हैं। वहाँ दूसरे हाथ बच्चे पकौड़े स्टॉल लगा रहे हैं, दिख रहा है, दिख रहा है फ्यूचर अंधेरे में है, लेकिन सब चंगा सी के प्रोपेगेंडा के सामने अंधकार क्या चीज है। बीते कुछ दिनों में ही आप देख लो, हमने एक मरे हुए इंसान के ऊपर एक सरकार के फोटोग्राफर को नाचते हुए देखा। एक व्यापारी जाता है Gorakhpur वहाँ विकास देखने, तो वो पुलिस के रेड में एक्सीडेंटली मर जाता है। और अब Lakhimpur में आप देख लीजिए, गाड़ी एक्सीडेंटली कातिल बन जाती है। एंटी सीएए प्रोटेस्ट ले लीजिए, फार्मर प्रोटेस्ट ले लीजिए, शॉकिंग फुटेज हमने काफी देखा हुआ है, पुलिस की बर्बरता हमने काफी देखी हुई है, खास करके पिछले कुछ सालों में। आउटरीच भी हमने बहुत किया है, दो दिन के लिए, चार दिन के लिए, और इस बात की भी हमने आशा की है कि कम से कम अब भक्त जगेंगे, उनके अंदर कुछ तो इंसानियत होगी, वो जगेगी, अरे कुछ तो इंसाफ होगा, वो मिलेगा। लेकिन हुआ ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारा आउटरीच बहुत जल्दी शुरू होता है और बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। हमें आउटरीच की जगह कांस्टेंट ट्रैकिंग की जरूरत है। हमारे नेताओं को ट्वीटिंग से ज्यादा ग्राउंड से कनेक्ट जरूरी है। हमारे मीडिया को गोदी को छोड़ के अपने पैरों पर खड़े होने की जरूरत है। हमें अपने संविधान को बचाने की जरूरत है, क्योंकि गारंटी देता हूँ, अगर आप कांस्टेंट सवाल नहीं पूछोगे तो और कोई नहीं पूछने वाला है। उसके बाद मालूम है ना आपको क्या होने वाला है। अगला नंबर हम्म, अब देखिए, देश जगे ना जगे, भक्त आदमी जगे ना जगे, लेकिन आरबीआई जग गई है, बहुत ही प्रोएक्टिव हो गई है। और आरबीआई ने यह कह दिया है कि देखिए सारे जो क्रेडिट कार्ड पेमेंट्स हैं उनको मैनुअली फिर से आपको रिकंफर्म करना पड़ेगा। तो अगर आप Deshbhakt के मेंबर हो तो प्लीज अपना मेंबरशिप एक बार आरबीआई के साथ रिकंफर्म करिएगा, नहीं तो आपके क्रेडिट कार्ड पेमेंट्स अभी गो थ्रू नहीं हो पा रहे हैं, जिसकी वजह से हमें भी काफी दिक्कतें आ रही हैं। अगर आप Deshbhakt के एक मेंबर बनना चाहते हैं तो जरूर बनिए। एक एनुअल मेंबरशिप है with discount on Patreon dot com slash the Deshbhakt, P A T R E O N, Patreon dot com slash the Deshbhakt. अगर आपको Deshbhakt मर्चेंडाइज पसंद है, हमारे टी शर्ट्स पसंद है, तो आप जा सकते हैं kadak merch dot com slash the Deshbhakt. कैसा लगा ये एपिसोड जरूर बताइएगा, शेयर करिएगा, फैमिली ग्रुप में भी डालिएगा, बोलेगा आउटरीच चल रहा है या नहीं चल रहा है।